नमस्कार दोस्तों, Digital India Tech में आपका स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Electronic Mechanic के दूसरे Mock Test के बारे में, जिसमें आपके लिए मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेकर आया हूं। इससे पहले का एक Mock Test हो चुका है दोस्तों, अभी तक जिन्होंने वो वीडियो नहीं देखा है उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में नीचे दे दिया है, आप वहाँ से भी देख सकते हैं। तो दोस्तों अभी तक जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, an oscillator which generate non sinusoidal wave is called, यानी कि कौन सा ऑसिलेटर है जो नॉन साइनोसॉइडल वेव को जनरेट करता है। तो जो उसका सही आंसर है वो होगा रिलैक्सेशन ऑसिलेटर, यानी कि थर्ड। दोस्तों इस वीडियो में मैंने हिंदी के भी कुछ क्वेश्चंस को इंक्लूड किया गया है, तो आप वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है सिम, यानी कि एस I am का फुल फॉर्म बताना है आपको। तो इसका फुल फॉर्म होता है सब्सक्राइबर आइडेंटिटी मॉड्यूल, यानी कि सेकंड आंसर इसका सही होगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, the material used for cladding layer in fibre optical cable, यानी कि जो फाइबर ऑप्टिक केबल होती है उसमें जो क्लैडिंग लेयर होती है वो किस मटेरियल की बनी होती है। तो उसका आंसर आपको बताना है इन फोर में से। तो जो उसका सही आंसर है वो होगा फोर्थ, यानी कि पॉलीएमाइड की क्लैडिंग लेयर है वो बनी होती है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is a universal flip flop. तो इनमें से कौन सा फ्लिप फ्लॉप है जो यूनिवर्सल फ्लिप फ्लॉप भी जाना जाता है। तो वो उसका सही आंसर है वो है जेके फ्लिप फ्लॉप हमारा यूनिवर्सल फ्लिप फ्लॉप होता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, एवियोमीटर से क्या मापा जा सकता है। एवियोमीटर क्या से क्या नाम मापते हैं हम, तो ऑप्शन आपको बताना है विद्युत धारा, वोल्टेज, रेजिस्टेंस या तीनों। तो जो उसका दोस्तों सही आंसर होगा वो होगा तीनों। एवियोमीटर एज अ मल्टीमीटर होता है जिससे हम विद्युत धारा, वोल्टेज, रेजिस्टेंस तीनों माप सकते हैं और विद्युत धारा एसी डीसी दोनों पर। ठीक है दोस्तों, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, बारकोड रीडर में किस अर्धचालक उपकरण का उपयोग किया जाता है। तो ये तो आपको पता होना चाहिए, बारकोड रीडर में किस अर्धचालक उपकरण का उपयोग करते हैं, तो वो होता है हमारा लेजर डायोड। लेजर के थ्रू ही हम बारकोड रीडर को पढ़ा जाता है, यानी कि उसमें कौन सा अर्धचालक यूज हो रहा है, लेजर डायोड। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, an op amp as a voltage follower has a voltage gain. एक ओपैम्प है उसको वोल्टेज फॉलोअर में जब वो होता है तो उसका वोल्टेज गेन कितना होता है ये आपको बताना है। ऑप्शन है इन्फिनिटी, जीरो, यूनिटी या लेस देन यूनिटी। तो जो इसका सही आंसर है वो होगा यूनिटी। जब ओपैम्प ऐसा वोल्टेज फॉलोअर है उसका जो वोल्टेज गेन होगा वो कितना होगा, हमेशा यूनिटी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, which microphone does not require an external DC source for its working. इनमें से कौन सा माइक्रोफोन है जिसको डीसी सोर्स की आवश्यकता नहीं होती है। ठीक है, which microphone does not require an external DC source for its working के लिए। तो जो उसका सही आंसर होगा Dynamic microphone. Dynamic microphone है जो जिसको डीसी सोर्स यानी कि एक्सटर्नल डीसी सोर्स की ज़रूरत नहीं होती है वर्किंग करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, the generation of electric power by which of the following time plant is noiseless, यानी कि जनरेशन ऑफ किस प्लांट का जनरेशन है इलेक्ट्रिक पावर का जो कि नॉइसलेस होता है। तो ये आप अपने हिसाब से बता सकते हैं वैसे। तो इसका जो सही आंसर है वो है सोलर फोटोवोल्टिक प्लांट जो कि नॉइसलेस होता है। ये आप समझ समझ सकते हैं, सोलर प्लांट है ये एक, एक नॉइसलेस होता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, a solar panel is usually design to generate voltage, यानी कि जो सोलर पैनल है उसका जो यूज़ है कितने वोल्ट तक हम जनरेट करने के लिए करते हैं, यानी कि कितने वोल्ट तक हम इसको कर सकते हैं। तो जो उसका सही आंसर है वो होगा एक से दो वोल्ट। सोलर पैनल है उसको यूजली जनरेट किया जाता है नॉर्मली हम एक सौ दो वोल्ट के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, what is the operating voltage of the video amplifier stage. तो वीडियो एम्पलीफायर स्टेज है तो उसकी हमें ऑपरेटिंग वोल्टेज बतानी है। तो जो उसका सही आंसर है वो होगा दोस्तों डेढ़ सौ वोल्ट, यानी कि वन फिफ्टी वोल्ट इसका सही आंसर है। और जो उसकी वोल्टेज एम्पलीफायर है इसका जो ऑपरेटिंग वोल्टेज है डेढ़ सौ वोल्ट होता है और जो फ्रिक्वेंसी की बात की जाए तो वो मेगाहर्ट्ज़ में होती है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, the LED emits lights and account of, तो इसका आपको आंसर बताना है। तो जो एलईडी है एमिट लाइट, लाइट को एमिट करती है किसके द्वारा, इलेक्ट्रोल्यूमिनेंस इफेक्ट के द्वारा। कौन सा इफेक्ट है, इलेक्ट्रोल्यूमिनेंस इफेक्ट। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, the thickness of bakelite sheet for making a PCB should be, यानी कि जो जब पीसीबी बनाते हैं हम तो जो बैकलाइट शीट है उसकी जो मोटाई है यानी कि थिकनेस है कितनी रखी जाती है। तो जो उसका सही आंसर है दोस्तों वो होगा एक से दो एम एम, यानी कि वन इसका आंसर फर्स्ट वाला सही है। पीसीबी बनाते समय जो बैकलाइट की शीट है उसकी जो थिकनेस है वन से टू एम एम रखी जाती है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, the colour of outer PVC used for multimode fibre, यानी कि जो the colour of outer PVC used for multimode fibre उसका जो कलर बताना है किस कलर की होती है। तो उसका जो सही आंसर है वो है ऑरेंज। इसका जो कलर होता है आउटर पीवीसी का वो ऑरेंज कलर की होती है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, the deflecting force of repulsion type M I, M I यानी कि moving iron, moving iron instrument is directly proportional to, तो मूविंग आयरन इंस्ट्रूमेंट में जो फोर्स है किसके प्रोपोर्शनल होता है, तो ये आपको पता होगा, ये होता है स्क्वायर ऑफ द करंट, यानी कि एफ समानुपाती होता है आई स्क्वायर के। ठीक है दोस्तों, ये मूविंग आयरन में होता है एफ समानुपाती आई स्क्वायर के। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है T D M A. T D M A का आपको फुल फॉर्म बताना है, ये कम्युनिकेशन का क्वेश्चन है। तो टी डी एम ए होता है हमारा टाइम डिवीजन मल्टीपल एक्सेस, यानी कि इसका फर्स्ट वाला आंसर बिल्कुल सही होगा, T D M A time division multiple access.
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, which type of instrument can be used only AC circuit. इनमें से कौन सा इंस्ट्रूमेंट है जिसको केवल एसी सर्किट के लिए हम यूज़ करते हैं? तो इसका आपको आंसर बताना है। सही आंसर होगा दोस्तों induction type watt meter. Induction type watt meter ही होता है केवल एसी के लिए। मूविंग आयरन एसी डीसी के लिए होता है, मूविंग कॉइल डीसी के लिए होता है, मल्टीमीटर एसी डीसी दोनों के लिए। तो इसका एसी के लिए बताना था ओनली केवल, तो इसलिए आपका जो सेकंड वाला ऑप्शन है वो सही होगा। Induction type watt meter only for AC, PMMC only for DC, यानी कि परमानेंट मैग्नेट मूविंग कॉइल ये प्रॉपर डीसी के लिए होता है। ठीक है दोस्तों, तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा second induction type watt meter. उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्या होगा यदि चुंबकीय पट्टी को दो टुकड़ों में काटा जाए, यानी कि कोई चुंबक है, मैग्नेट है, उसको दो पार्ट में डिवाइड कर दिया जाए तो क्या होगा? तो उसका सही आंसर होगा दोस्तों फर्स्ट, प्रत्येक टुकड़ा अलग चुंबक बन जाएगा जिसमें उत्तर और दक्षिणी ध्रुव होंगे, यानी कि नॉर्थ एंड साउथ पोल होंगे। जब किसी भी चुंबक यानी कि मैग्नेट को तोड़ा जाता है किसी भी पार्ट्स में, कितने भी पार्ट्स में कर लो, तो जितने भी मैग्नेट्स के जो पार्ट्स बनेंगे उसमें अपना मैग्नेट का एक नॉर्थ पोल होता है और एक साउथ पोल होता है, यानी कि एक उत्तरी ध्रुव होगा, एक दक्षिणी ध्रुव। तो इस प्रकार जो उसका जो सही आंसर होगा वो होगा फर्स्ट वाला। ठीक है दोस्तों, तो उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, मॉडेम का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? मॉडम आप लोग जानते ही होंगे, मॉडम जो कंप्यूटर में यूज़ करते हैं इसका यूज़ होता है वो डायल अप कनेक्शन के लिए यूज़ होता है, जिसके द्वारा हम नेट भी यूज़ करते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, आपको एक फिगर दिख रहा है, इसमें जो सिलिकॉन डायोड लगा है इसमें इस पर वोल्टेज रेटिंग आपको बतानी है, तो इसमें वोल्टेज कितना होगा। तो दोस्तों ये यहाँ पर 12 वोल्ट की सप्लाई है, 12 वोल्ट की सप्लाई के पैरेलल में एक सिलिकॉन डायोड लगा है, तो जो सप्लाई पर वोल्टेज है वही सिलिकॉन डायोड पर भी वोल्टेज होगा, यानी कि सप्लाई पर 12 वोल्ट है तो सिलिकॉन डायोड पर भी कितना होगा, 12 वोल्ट। तो इसका जो सही आंसर होगा वो कितना होगा, फोर्थ वाला, यानी कि 12 वोल्ट। तो दोस्तों ये थे 20 क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, अच्छे से पढ़िए, याद कीजिए। और दोस्तों अपने मार्क्स बताइए आपके कमेंट करके कितने नंबर इसमें आपके बन रहे हैं। अगर आपके 15 से ज़्यादा नंबर बन रहे हैं तो दोस्तों आप एएलपी में कुछ धमाल करने वाले हैं। तो दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसको ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।